नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Jagat Guru Nanak Dev Punjab State Open University जो पटियाला में लोकेटेड है। यहाँ teaching and non teaching position में कुछ Vacancy निकला है और जिसके लिए आप किसी भी ग्रेजुएशन, मास्टर्स और लाइक नेट, पीएचडी वाला भी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है Jagat Guru Nanak Dev Punjab State Open University जो एक State University है। तो यहाँ जो Vacancy निकला है इसको देखने के लिए आपको थोड़ा सा, यहाँ देखिए ऊपर मेंशन किया गया है कि jobs at P S O U, तो हम यहाँ क्लिक कर लेते हैं। तो यह है इसका डेडिकेटेड जॉब पेज और यहाँ आपको लेटेस्ट जॉब के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। Advertisement number, then description, then last date, then link. ये जो, अ, Vacancy निकला है, online applications are invited for the various teaching and non teaching positions, ठीक है। और इसका जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का, यहाँ से आप देख सकते हो पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस is the last date for online application. इसके बाद इसको डाउनलोड करके आपको फिर से इसको हार्ड कॉपी भेजना है विथ ऑल सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। इसका जो लास्ट डेट है ये है एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। बाकी यहाँ लेफ्ट साइड में इसका लिंक दिया गया है, आप देख सकते हो criteria for shortlisting candidate for assistant professor. हम इसको राइट क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। देन एडवर्टाइजमेंट, इसको भी ओपन कर लेते हैं। डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट, इसको भी ओपन कर लेते हैं। और ऑनलाइन जो आपको जो अप्लाई करना है, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूं ताकि आपको दिखाई दे। यहाँ देखिए, यह है इसका डेट पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस लास्ट डेट, हार्ड कॉपी भेजने का लास्ट डेट एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। बाकी ये सारे के सारे लिंक है, हम इसको ओपन करके अभी देखेंगे। देन प्रोफेसर जो, अ, teaching पोजीशन में जो Vacancy है, इसको अप्लाई करने के लिए यहाँ क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हो अप्लाई नाउ पे। जो नॉन teaching पोजीशन में जितने भी सारे Vacancy है, इसको अप्लाई करने के लिए आप यहाँ क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। तो अभी हम एक एक करके देख लेते हैं, शायद आपको ये दिखाई नहीं दे रहा होगा। ये है आपका, अ, जो criteria for shortlisting candidate for assistant professor. तो यहाँ क्राइटेरिया मेंशन किया गया है आपका bachelors degree, bachelors degree, masters degree, यदि आप नेट, गेट या एमफिल क्वालिफाइड हो उसके लिए क्या आपका जो वेटेज मिलेगा। तो सारे के सारे कैलकुलेशन यहाँ दिया गया है, तो आप अप्लाई करने से पहले यहाँ देख लेना। इसमें देखिए एकेडमिक रिकॉर्ड एंड रिसर्च को टोटल 50% वेटेज दिया गया है। Then assessment of domain knowledge, इसमें आपको 30% वेटेज दिया गया है, आपका जो स्किल्स है। देन इंटरव्यू में आपका 20% का वेटेज दिया गया है। सो टोटल मिला करके हो गया 100। और इसमें जिसको भी शॉर्टलिस्ट किया जाएगा ये आपका 65 मार्क्स होना चाहिए, ठीक है, तभी आपको यहाँ शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। बाकी आप थोड़ा सा नीचे आओगे, इसको कैसे कैलकुलेट करना है, मैक्सिमम पॉइंट्स यहाँ दिया गया है। इस प्रकार का आप खुद को भी कैलकुलेट कर सकते हो कि आपका पॉइंट कितना हो रहा है, 100 से 65 हो रहा है कि नहीं। नाउ हम नेक्स्ट चलते हैं। ये एक, अ, छोटा सा न्यूज़पेपर कटआउट था तो इन्होंने इसको लगा दिया है। हम इसको थोड़ा सा डिटेल एडवर्टाइजमेंट देख लेंगे। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूं ताकि आपको दिखाई दे, शायद आपको दिख रहा होगा अभी।
यहाँ यूनिवर्सिटी का नाम मेंशन किया गया है। इसके बाद मेंशन किया है कि online applications are invited from the eligible candidates for the various teaching and non teaching positions, ठीक है। और इस पोजीशन के लिए अप्लाई करने के लिए जो भी जनरल कैंडिडेट हैं, ठीक है, इनको पे करना पड़ेगा 1180 rupees for general category and 590 rupees for the S C S T P W D candidate, ठीक है। और ये सारे के सारे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। देन हम थोड़ा सा नीचे चलते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स जैसे मैंने आपको बताया 5/10 से ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है और लास्ट डेट पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपका है 25/10/2021 और हार्ड कॉपी भेजने का जो लास्ट डेट है ये है 1/11/2021। बाकी vacancy के बारे में यहाँ मेंशन किया गया, assistant professor in computer science में 2 vacancy है, असिस्टेंट प्रोफेसर इन सोशियोलॉजी में 1 vacancy है। इसके अलावा जो नॉन टीचिंग पोजीशन में vacancy है, सिस्टम एडमिन में 1 है, प्रोग्राम, प्रोग्रामर में 2 है, पर्सनल असिस्टेंट में 1 है, देन सुपरिटेंडेंट में 1 है, देन अकाउंटेंट में 1 है, then consult cum marketing coordinator में 1 है, देन स्टेनोग्राफर में 1 है। देन मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट ये डायरेक्ट हो सकता है, देन, uh, लास्ट डॉन सैलरी के बेसिस में हो सकता है एंड डेपुटेशन के बेस में हो सकता है। इस प्रकार का यहाँ मेंशन किया गया है। बाकी कुछ छोटा मोटा इन्फॉर्मेशन और आपका जो एज है अप्लाई करने के लिए ये 65 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी assistant professor in computer science and assistant professor in sociology के लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है ये देख लीजिए, ये है आपका कम से कम मास्टर्स डिग्री में 55% होना चाहिए और इसके साथ साथ नेट, सेट, स्लेट किसी भी प्रकार का एग्जाम क्लियर होना चाहिए और जिनके पास पीएचडी है तो बहुत अच्छा है। देन, आ, इसको आप थोड़ा सा डिटेल्स में देख लेना, ठीक है, मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूँ। बाकी सिस्टम एडमिन के लिए, सिस्टम एडमिन के लिए कम से कम आपका एम टेक, बी टेक होना चाहिए या M S C, M S C, D C A, M C A किसी भी प्रकार का फील्ड में आपका होना चाहिए। इसके साथ साथ देखिए कुछ एक्सपीरियंस के बारे में भी बताया गया है, जैसे कि यदि आप एम टेक करके आते हो कंप्यूटर साइंस में तो आपके पास कम से कम 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यदि आप बी टेक करके आते हो तो आपके पास कम से कम 7 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यदि आप B tech non computer science से आते हो तो कम से कम 8 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ठीक इसी प्रकार एमएससी फिजिकल साइंस से यदि अभी आते हो तो 8 साल का एक्सपीरियंस, एमएससी या एमसी के साथ आते हो तो 7 ईयर्स। तो इस प्रकार का अलग अलग से दिया गया है, आप यहाँ से देख लेना, ठीक है। डिजायरेबल कुछ स्किल्स यहाँ मेंशन किया गया है, जैसे R D B M, S Q L, database design, इस प्रकार का कुछ स्किल मेंशन किया गया, देख सकते हो। प्रोग्रामर के लिए आप यहाँ देख सकते हो M S C, M C A, B tech, हर कोई यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। बाकी उनके लिए स्पेसिफिक स्किल्स भी यहाँ मेंशन किया गया है। पर्सनल असिस्टेंट के लिए कम से कम आप ग्रेजुएट होना चाहिए। बाकी कुछ छोटे मोटे चीज में आपका थोड़ा स्किल्स होना चाहिए, जैसे कि Punjabi and English typing speed, stenography, good working knowledge with computer application, good communication skill in Hindi, Punjabi, English, तो इस प्रकार का चीज मेंशन किया गया है।
सुपरिटेंडेंट के लिए यह मेंशन किया गया है person having the ten years of regular administrative experience होना चाहिए, बाकी आप ग्रेजुएट हो तो अच्छा है। तो यहाँ देखिए आप देख सकते हो अकाउंटेंट के लिए कम से कम एमबीए या एमकॉम या सी ए आई सी डब्ल्यू ए कोई भी यहाँ अप्लाई कर सकता है, तो यहाँ भी आप देख लेना। कंसल्टेंट का marketing coordinator MBA in marketing होना चाहिए, कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए मार्केटिंग एंड सोशल मीडिया में। और यहाँ आपको जो फिक्स सैलरी मिलेगा चालीस हज़ार करके मिलेगा। स्टेनोग्राफर का भी आप देख सकते हो, किसी भी सेक्टर में बैचलर्स डिग्री होना चाहिए। बाकी आप यहाँ थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस के बारे में बताया गया है, यहाँ देख सकते हो। बाकी अप्लाई करने का जो प्रोसीजर है मैंने आपको बता दिया है, बाकी यहाँ से थोड़ा बहुत आप इसको देख लेना। कुछ नोटिफिकेशन दिया गया है और अप्लाई करते वक्त क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए और क्या क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए यहाँ मेंशन किया गया है। और ये सारे के सारे जो पोजीशन है ये सारे के सारे ऑनलाइन ही आप अप्लाई कर सकते हो। और जैसे कि मैंने आपको दिखाया तो यहाँ आप दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हो, teaching and non teaching position के लिए। ठीक है, मैं इसको फिर से थोड़ा सा छोटा करके मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको ठीक से दिखाई दे। तो इस प्रकार का चीज़ है, तो आप यहाँ देख सकते हो। ठीक है, तो इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां जाकर आप इसको देखिए। यदि आप इंटरेस्टेड हो तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। तो ये था details. Thank you, all the best.